कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस वीडियो में। बात करेंगे मार्केट की, bitcoin की, लेकिन उससे पहले आप सभी को वेरी गुड मॉर्निंग। अगर आप मार्केट को देखेंगे, bitcoin को देखेंगे, रात को फिर से गेम हुआ है और bitcoin क्रिप्टो में गेम होते रहेंगे, ठीक है। इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है। मार्केट में एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए, जो भी एक्सपेक्टेड है अगर वो हो रहा है, है ना, जो आपने एक्सपेक्ट किया था कि भैया ये तो बड़ा ईजिली हो रहा है, मैंने ये एक्सपेक्ट किया था कि ये कॉइन ऊपर जाएगा या bitcoin ऊपर जाएगा, ठीक है, लेकिन वो एक ट्रैप भी हो सकता है। हमेशा जो एक्सपेक्टेड है और वो ईजिली होने लग जाए मार्केट के अंदर, तो समझ लीजिए कुछ ना कुछ गड़बड़ है, है ना। और वही हुआ bitcoin के साथ। कल सीपीआई डेटा आया 4.9%, तो ज़्यादा कम नहीं आया, 5% से थोड़ा सा ही कम आया। और ऐसे में bitcoin थोड़ा सा ऊपर गया, बुलिश सिचुएशन दिखाई हमको, 28,300-400 तक के लेवल दिखाए, लेकिन वहाँ से सीधा हम गिरे, कहाँ गिरे? छब्बीस हज़ार सात सौ पे। और जो ये लेवल छब्बीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार दो सौ का टूट नहीं रहा था दो तीन बार, उसको फाइनली तोड़ा और अभी जो है 27,400 पे लेवल चल रहे हैं bitcoin के। जी हाँ, 27,400 पे टिका हुआ bitcoin अभी। और ज़रूरी है bitcoin के लिए अगर इन लेवल्स को ब्रेक करता है, यहाँ पे 27,700 के जो लेवल्स हैं, 800 के लेवल्स हैं, उनको ब्रेक करता है, ऊपर जाता है, तो चीज़ें अच्छी हो सकती हैं। लेकिन अगर आप देखो सीपीआई डेटा से पहले जो जहाँ मार्केट चल रहा था, है ना, वहीं पे मार्केट आ चुका है, कुछ भी नहीं हुआ, बस एक पंप डंप वाली राइड दिखाई, दोनों तरफ लिक्विडेशंस किए, ठीक है। पहले यहाँ पे जो पोजीशंस लग रही थी शॉर्ट की, यहाँ पे अगर आप देखो पहले इनको लिक्विडेट किया, फिर यहाँ पे लॉन्ग्स वाली पोजीशंस जो लगने लगी उनको लिक्विडेट किया, और वापस घूम फिर के मार्केट कहाँ आ गया, वहीं पे आ गया जहाँ पे चल रहा था सत्ताईस हज़ार चार सौ पाँच सौ के लेवल पे। अब अगर मैं बात करूँ एक महीने तक आपको अब कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। अगली जो सीपीआई की डेट है वो 13 जून को है, 13 जून को आएगा अगला सीपीआई डेटा। और अगली एफओएमसी मीटिंग भी 13 और 14 जून की है, यानी 14 जून की रात को एफओएमसी का डिसीजन आएगा और 13 जून को आएगा सीपीआई डेटा। 13 और 14 जून की जो डेट है वो इम्पोर्टेंट है जून मंथ में। लेकिन एक महीने तक अब कुछ भी नहीं होने वाला, मार्केट के लिए कोई भी डेट यहाँ पे नहीं आने वाली। एक महीने तक शांति रहेगी और लेकिन जो करेक्शन वाली बात हम कर रहे थे शुरू से ही, भैया चार महीने अच्छी ग्रीनरी देखी है तो करेक्शन इस, इस मंथ देखे दिखेगा। जो अप डाउन वाली राइड है वो दिखेगी और कहीं ना कहीं bitcoin तेईस हज़ार से पच्चीस हज़ार के लेवल भी आपको दिखाएगा, उसके लिए भी आप तैयार रहें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे elon musk की। elon musk के Tweet कहीं ना कहीं इतने पावरफुल है, इसका एक एग्जाम्पल आज हम आपको दिखाने वाले हैं। किसी भी क्रिप्टो को लेके अगर उस Tweet का कनेक्शन किसी भी क्रिप्टो से जुड़ जाए तो वो क्रिप्टो पंप होने से कोई नहीं रोक सकता, इतनी पावर है elon musk के Tweet में। ठीक है, डिपेंड करता है किस तरह का Tweet है और उसी हिसाब से पंप होती है क्रिप्टो। लेकिन elon musk ने आज फिर कुछ ऐसा एक Tweet किया, अगर आप यहाँ देखो एक Tweet हमको देखने को मिल रहा है इनका, एक पोस्ट अगर हम यहाँ पे देखें elon musk की, तो इस पोस्ट के अंदर ये there is no meme I love you, तो ये एक मीम कॉइन को लेके एक पोस्ट किया है इन्होंने। और ये जो मीम कॉइन है अभी कितना परसेंट राइज हुआ है, कितना परसेंट उड़ रहा है, आप देखेंगे तो आप भी शौक हो जाएंगे। तो चलते हैं इस मीम कॉइन के ऊपर, इस मीम कॉइन का नाम क्या है। तो इस मीम कॉइन को लेके जो पोस्ट आया elon musk का, वो मीम कॉइन है मेलेडी मीम कॉइन, है ना। लेडीज भी आप इसको बोल सकते हो। मी लेडी की अगर मैं बात करूं तो इस क्रिप्टो का जो प्राइस है अगर आप देखोगे इंडियन रुपीस में पाँच ज़ीरो चल रही हैं, है ना, पाँच ज़ीरो के साथ एट के लेवल्स हैं। और ये जो Tweet आया elon musk का, इस Tweet के कारण ये क्रिप्टो सौ परसेंट नहीं, दो सौ परसेंट नहीं, हज़ार परसेंट नहीं, दस हज़ार परसेंट तक इसका प्राइस बढ़ गया। आप खुद देख लो elon musk के Tweet में कितनी पावर है। अगर वो Tweet यहाँ पे पहले पता चल जाता है या पोस्ट, है ना, कुछ ऐसा अगर सिनेरियोज होता तो I think बहुत सारे लोग अच्छा इन्वेस्टमेंट कर लेते और अच्छा रिटर्न भी बना लेते। लेकिन ये सब इतना इजी नहीं है, बस आपको elon musk पे जो है आपको फोकस करना पड़ेगा। उनका Tweet कभी भी आ सकता है किसी भी क्रिप्टो को लेके। और इस बार जो इस क्रिप्टो ने तो रिकॉर्ड ही तोड़ दिया, दस हज़ार परसेंट तक इसका प्राइस बढ़ गया elon musk के Tweet के कारण। This is the power of Elon Musk tweet. Next हम बात करेंगे पेपे के बारे में। पिछले पाँच दिन से जब से Binance पे लिस्ट हुआ है, हर दिन यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिला है और Pepe market cap sink one billion dollar in five days. जो मार्केट कैप एक बिलियन डॉलर की पेपे की पहुंच गई थी वो अब यहाँ पे कम हुई है और some whales are still buying, बहुत सारी वेल्स अभी बाय कर रही हैं, लेकिन चार्ट कुछ और ही बता रहा है। और Pepe has decline 56% over the five days, wiping a billion dollar from its total market cap. तो जो मार्केट कैप 1.8 बिलियन डॉलर तक पहुंच गई थी जब ये अपने हाई लेवल पे चल रहा था, अगर मैं बात करूं ऑन मई सिक्स, अब वो मार्केट कैप 820 मिलियन डॉलर तक आ चुकी है, यानी एक बिलियन डॉलर से मार्केट कैप पेपे की नीचे आ चुकी है। और पेपे कहीं ना कहीं इस टाइम पे अभी फ़िलहाल वेरी रिस्की, क्योंकि कुछ भी यहाँ पे टीम की तरफ से अनाउंस नहीं हो रहा है और सिर्फ लिस्टिंग और लिस्टिंग के बेस पे कोई क्रिप्टो नहीं चल सकती। लिस्टिंग ज़रूर होगी है, लेकिन यहाँ पे कुछ करना पड़ेगा अगर मार्केट में टिकना है तो।
तो elon musk tweet करते हैं लेडीज़ को लेके, और लेडीज़ को लेके अगर आप देखो खेल भी होता हुआ दिख गया। If you bought ladies you should pay attention to these 42 suspicious addresses. सबसे पहली चीज़ 10,000% ऊपर चल रहा है, अब यहाँ पे ख़रीदना एक रिस्की सिचुएशन है, तो फोमो मत कीजिएगा और इतने हाई लेवल पे बिल्कुल भी मत खरीदिएगा। They hold 205 trillion ladies 19 million dollar के 23% ऑफ द टोटल सप्लाई। आप देखो इन कुछ एड्रेसेस के पास 23% सप्लाई है, 205 ट्रिलियन लेडीज़ होल्ड कर रखे हैं and they all receive Ethereum from KuCoin at the same time and bought ladies. तो भैया किस तरह से elon musk का Tweet आता है, elon musk के Tweet के साथ साथ यहाँ पे ये कुछ एड्रेसेस हैं जिनके पास आप देखो लेडीज़ हैं भर भर के जो क्वांटिटी है, और ये टोटल 205 ट्रिलियन बनती हैं और सबके एड्रेसेस में आप देख सकते हो किस कितने कितने यहाँ पे, किसी में 2 ट्रिलियन है, किसी में यहाँ पे 1 ट्रिलियन है, किसी में 4 ट्रिलियन है। तो भैया बहुत बड़ा और बहुत ह्यूज नंबर है ये। तो किस तरह से पैसा यहाँ पे पहले ही बन जाता है और वो बनता है सिर्फ और सिर्फ वेल्स का, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है fetch ai को लेके, FET कॉइन को लेके, डोंट मिस आउट. और एक जो Twitter स्पेस है वो आज हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। एक AMA सेशन यहाँ पे होने वाला है fetch ai का, तो देखते हैं इस AMA सेशन में क्या निकल के आता है।
लास्ट एंड फाइनल अपडेट है lido dao को लेके। आपको पता है 15 मई को बहुत कुछ होने वाला है, ई कैश का नेटवर्क अपग्रेड होने वाला है, गाला का वी टू आने वाला है, लेकिन इसके साथ साथ लिडो का वी टू भी आने वाला है। Lido V two update, the final on chain vote for V two upgrade is schedule for this Friday May twelve, and if no last minute finding are surface and the vote is successful, Lido V2 will be live after the vote enactment on May 15। यानी 15 मई को हमको lido dao का भी V2 देखने को मिल सकता है, उसके लिए आप तैयार रहिएगा। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।